Good morning student. In today's lecture we will discuss about the subtraction using two's complement. तो आज हम सभी आज के लेक्चर में जो डिस्कस करेंगे वो है किसी बाइनरी नंबर में हम subtraction टूस कॉम्प्लीमेंट का यूज़ करके कैसे परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले हमें जो नंबर गिवन है वो या तो बाइनरी फॉर्म में गिवन होना चाहिए, अदरवाइज़ वो नंबर अगर हमारा डेसिमल फॉर्म में गिवन है तो पहले उस नंबर को हम बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे, देन हम subtraction परफॉर्म करेंगे। ओके, तो सबसे पहले अभी हम जो एग्जांपल ले रहे हैं उसमें हम मान के चल रहे हैं कि हमें जो नंबर गिवन है वो है 15 एंड 10। तो ये हमारे दो डेसिमल नंबर हैं जिनके बीच में हमें subtraction परफॉर्म करना है। इट मीन्स हमें क्या परफॉर्म करना है, 15 माइनस 10। तो सबसे पहले हमें 15 और 10 का बाइनरी पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, बाइनरी ऑफ 15। तो हम क्या लिखेंगे, बाइनरी का बाइनरी नंबर लिखेंगे किसका, 15 का। तो 15 का बाइनरी हमारा क्या होता है, 15 का हम बाइनरी लिख रहे हैं यहाँ पे, ये हमने लिख दिया यहाँ पे 15 का बाइनरी। और आई होप आप सभी को बाइनरी निकालना आता होगा। अब नेक्स्ट हमें किस नंबर का बाइनरी लिखना है, 10 का। तो 10 का बाइनरी हमारा क्या होता है, 1010। ये दोनों नंबर्स हमारे जो 15 और 10 थे डेसिमल नंबर में के फॉर्म में गिवन थे, इनका हमने क्या निकाल लिया है, बाइनरी। अब हमें परफॉर्म करना है इन दोनों का subtraction. तो जब भी हम subtraction परफॉर्म करते हैं कंप्यूटर्स में, तो कंप्यूटर हमारा कभी भी subtraction नहीं परफॉर्म करता है। वो क्या करता है, उन दोनों नंबर को ऐड करता है। But how it is possible, तो कंप्यूटर ये जो मैंने 15 एंड माइनस 10 लिखा है इसको वो इस तरह से ट्रीट करता है कि 15 प्लस माइनस 10। तो इस नम इस subtraction को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। ठीक, तो अब हम करेंगे कैसे, तो सबसे पहले हमने बाइनरी और 10 का बाइन वो लिख लिया है, बाइनरी नंबर्स लिख लिए हैं 15 और 10 के। देन हमने अपने जो क्वेश्चन था उसको भी अपने फॉर्म में चेंज चेंज कर लिया है जिस फॉर्म में हम उसे चाहते थे। अब हमारे पास 15 का बाइनरी है और 10 का बाइनरी है, पर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें क्या चाहिए है, 15 का बाइनरी तो चाहिए है, पर यहाँ पे हमें 10 का बाइनरी नहीं चाहिए, हमें किसका बाइनरी चाहिए है, माइनस टेन का। So how we calculate binary of minus ten. तो माइनस टेन का बाइनरी कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, टेन का टूस कॉम्प्लीमेंट। तो टेन का हमने सबसे पहले बाइनरी निकाल लिया है। अब इस बाइनरी नंबर को हम पहले किसमें कन्वर्ट करेंगे, टेन के बाइनरी नंबर को वंस कॉम्प्लीमेंट में। तो टेन का बाइनरी है वन जीरो वन जीरो। तो अब हमें क्या लिखना है, वंस कॉम्प्लीमेंट, किसका वंस कॉम्प्लीमेंट की बात कर रहे हैं हम? वंस कॉम्प्लीमेंट ऑफ़ टेन। तो टेन का वंस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? टेन का बाइनरी है वन ज़ीरो वन ज़ीरो, तो इसका जो वंस कॉम्प्लीमेंट होगा वो होगा ज़ीरो वन ज़ीरो वन। तो ये हमारा आ गया वंस कॉम्प्लीमेंट ऑफ़ टेन। अब इसमें हम क्या करेंगे? प्लस वन और ऐड कर देंगे, प्लस वन हम ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? टूस कॉम्प्लीमेंट ऑफ़, क्या मिल जाएगा हमें? टूस कॉम्प्लीमेंट ऑफ़ टेन। तो अब हम इसमें जब हम वन ऐड करेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा? वन प्लस वन क्या होगा? ये वाला वन हमने इस वाले वन में ऐड किया तो वन प्लस वन क्या हो गया? ज़ीरो। ठीक है, अब ज़ीरो हमारा क्या आ गया यहाँ पे? कैरी जनरेट हुई तो कैरी हमने लिख दी, हमने कैरी लिखी और कैरी को हमने फिर किसके साथ ऐड किया? इस वाले ज़ीरो के साथ, तो वन आ गया। फिर से वन लिखा हमने और ज़ीरो लिख दिया। क्लियर? तो हमारा जो टूस कॉम्प्लीमेंट आया है किसका? टेन का, वो क्या है? टूस कॉम्प्लीमेंट ऑफ़ टेन हमारा क्या आया है? ये आया है। तो ये हमने लिख दिया two's complement of ten, two's complement of ten. ये हमारा टेन का बाइनरी था, ये हमारा टेन का क्या है? टूस कॉम्प्लीमेंट है, और ये हमारे टेन का क्या है? वंस कॉम्प्लीमेंट है। क्लियर? अब हम क्या करेंगे? अब हमारे पास दोनों नंबर्स हैं, दोनों को हमें क्या परफॉर्म करना है? दोनों नंबर्स के बीच में एडिशन परफॉर्म करना है। दोनों नंबर्स के बीच में आपको दिखाई दे रहा होगा हमें क्या परफॉर्म करना है? एडिशन। हम 15 का बाइनरी लिखेंगे और माइनस टेन का जो हमने बाइनरी निकाला है ये, इन दोनों को हम क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। तो हम सिंपली सबसे पहले हम अपना 15 का बाइनरी लिख लें, वन वन वन, ये आ गया हमारा। नेक्स्ट हमें क्या लिखना है? किसका बाइनरी लिखना है? माइनस टेन का। तो माइनस टेन का बाइनरी हमारा क्या है? ज़ीरो वन वन ज़ीरो। अब इन दोनों को हमें क्या परफॉर्म करना है? क्या परफॉर्म करना है हमें? एडिशन परफॉर्म करना है। तो one plus one plus zero हमारा क्या होगा? यहाँ पे हम वन और ज़ीरो को जब ऐड करेंगे तो हमारा क्या आएगा? वन आएगा। इस वन और वन को हमने ऐड किया तो क्या आएगा? वन प्लस वन क्या होता है? वन ज़ीरो। तो ज़ीरो हमने लिख दिया और कैरी हमारी कहाँ पर आ गई? यहाँ पर आ गई। और वन प्लस हम यहाँ पे क्या हो गया? One plus one zero one और एक कैरी भी आ गई है तो हमारा यहाँ पे फिर से क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। और फिर से कैरी जनरेट हुई है, वो कैरी कहाँ पे आएगी? यहाँ पे आएगी। तो वन प्लस वन हमारा क्या आ जाएगा? ज़ीरो। अब आगे कुछ नहीं है तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया? अपनी कैरी लिख दी। तो जो हमारा आंसर आया है वो क्या आया है?
One zero one zero one. पर यहाँ पे जो हमारी ये कैरी जनरेट हुई है, इसको हम क्या कर देंगे? डिस्कार्ड कर देंगे। तो ये हमने अपनी कैरी को डिस्कार्ड कर दिया। तो अब हमारा आंसर क्या आया है? ज़ीरो वन ज़ीरो वन। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा ज़ीरो वन ज़ीरो वन किसका बाइनरी होता है। तो जो हमारा ज़ीरो वन ज़ीरो वन है वो ऑब्वियसली किसका बाइनरी होगा? जब भी हम फिफ्टीन में से टेन को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आना चाहिए? इस चाहे हमारा मैथमेटिक्स हो या फिर हम बाइनरी नंबर्स को सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, आंसर हमारा सेम ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि आप मैथ्स में subtraction परफॉर्म करेंगे तो आंसर फाइव आएगा और जब बाइनरी नंबर्स इनके लिख के परफॉर्म करेंगे तो आपका आंसर कुछ दूसरा आएगा। नहीं, यहाँ पर भी हमारा आंसर क्या होगा? फाइव। अगर हम डेसिमल नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर डेसिमल में आता है और जब हमने बाइनरी नंबर को सब्ट्रैक्ट किया है तो ये जो हमारा आंसर होगा ये किसका बाइनरी होना चाहिए? हमारा फाइव का। तो आप सभी देख लीजिए ये क्या होगा, फाइव का बाइनरी होगा। So thank you for thank you students for watching me and in our next video we will discuss some more example of subtraction.